दोस्तो अगर आपने शापी ट्रेंड का पार्ट वन टू अभी तक नहीं देखा है तो आप पहले उसे देख लें परना ये वीडियो आपको पूरी तरह समझ में नहीं आएगी पिछले वीडियो में हमने देखा कि गुली बुली और गबर दर्वाजे को धक्का देने आ रहे होते हैं तब ही जोकर यहां आ जाता है और इनी लोगों को ढूनने लगता है और इदर शौन मिस्टर बिल्दू से हेलिकॉप्टर के लिए बात करता है और इजोकर इनसे दोस्ती भी कर लेता है और इतर शौन हेलिकॉप्टर लेके इन लोगों को ढूनते हुए आने लगता है और गुली बुली को फोन करके बता देता है कि यह उन लोगों को बचाने आ रहा है और ये जोकर इनको एक आगे वाले डब्बे में ले आता है ये लोग यहाँ पर बाते करी रहे होते हैं तब ये भूट जोकर को बुला लेता है इसे भूख लगी होती है और ये इसे गबबर को लाने को कहता है ये आके गबबर से जूट बोल के अपने साथ चलने को कहता है चलिए अब आगी की स्टोरी देखते हैं बुल्ली कहता है कि मेरा तुमसे एक सवाल है जोकर ये बता क्या किर तुम गए कहां थे मुझे तो लगा था कि उधर कोई जगह ही नहीं है जोकर कहता है कि वहाँ बिल्कुल जगा है बुल्ली और मुझे गबबर के दोस्त कालिया के बारे में जानकारी मिली है इसलिए मैं इससे लेने आया हूँ गबबर कहता है कि जल्दी चलो जोकर मुझे अपने दोस्त को मिलना है और उसे अपने 1100 रुपय लेने है मुझे गुली कहता है कि तुछलो चलते हैं जोकर कहता है कि अरे तुम दोनों यहीं रुको तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है वहाँ आने की हम दोनों कालिया को लेखे जल्दी ही आ जायेंगे यहाँ पे तुम यहीं पे आराम करो बुल्ले कहता है कि ठीक है जोकर तुम दोनों अभी जा सकते हो हम यहीं पे तुम्हारा इंतजार करते है और अब जोकर गबबर को लेके जाने लगा है बुल्ले कहता है कि गुल्ली हमें भी इन दोनों के पीछे जाना है ये जोकर जरूर हमला वगेरा करने वाला है बुल्ली कहता है कि गुल्ली तुम्हें इस जोकर पे भरोसा नहीं है क्या तुम्हें सच में लगता है कि ये जोकर एक बुरा आदमी है बुल्ली कहता है कि मुझे बिलकुल यकीन है कि ये जोकर एक बुरा आदमी है ये सब छोड़ो ज़रा उधर तो देखो अरी गबबर तो यहां पर फस चुका है इसका मोटा पेट तो इसके लिए ही मुसीपत बन गया गबबर कहता है कि गुली बुली ज़रा मेरी मदद तो करो इतना कम वजन होने के बावजूद भी मैं इसमें कैसे फस सकता हूँ लोगों को ढंग से दर्वाजा बनाना चाहिए बुली इसके पास आने लगा है और ये गबबर को धक्का देने लगा गुली कहता है कि बहुत बढ़िया बुली तुम बहुत सही काम कर रहे हो और इधर ये भूत इस जोकर से कहता है कि ये क्या भद्दा मजाख है अखिर ये आख क्यों नहीं पा रहा है बुली गुली से कहता है कि जरा तुम भी आके मेरी मदद करो गुली अरे ये गदर को तो उन लोगों ने अंदर खीच लिया गुल्य कहता है कि बुल्य पीछे देखो किसी न गबर को अपनी और खीच लिया है बुल्य कहता है कि ये तो दर्वाजा भी बंद हो गया है गुल्य गुल्ली इससे कहता है कि बुल्ली मैंने देखा था कि इस बार वो जोकर नहीं था बल्कि इस बार तो कोई और ही डरावना सा था बुल्ली कहता है कि शादी ये वही ट्रेन का असली खुनी होगा हमें गबबर को कैसे भी बचाना होगा और शौन को अब शापी ट्रेन दिख गई है और ये शापी ट्रेन के पीछे जाने लगा और अब ये गुली बुली को फोन करने लगा शौन कहता है कि गुली बुली मैं ठीक शापी ट्रेन के उपर ही हूँ तुम लोग ट्रेन के उपर आजाओ, मैं तुम्हें उपर से उड़ा ले जाओंगा बुल्ली कहता है कि शौन हम अभी उपर नहीं आ सकते हैं गबबर को किसी ने पकड़ लिया है और दर्वाजा बंध है हम लोग उसे बचाना होगा शौन कहता है कि ठीक है बुल्ली, मैं भी ट्रेन में आ रहा हूँ हम लोग साथ में मिलके गबबर को बचा लेंगे तुम लोग मेरा इंतिजार करो बुल्ली कहता है कि नहीं शौन, अगर तुम भी अंदर आ जाओगे तुम भी फस जाओगे, तुम्हें बाहर ही रहना होगा हम कुछ न कुछ करके आही जाएंगे बाहर और अब शौन ने फोन रख दिया ये तो हेलिकॉप्टर को ट्रेन के उपर उतारने की कोशिश करने लगा मगर इसे साधान रहना होगा इसने तो सही सलामत हेलिकॉप्टर ट्रेन पे उतार दिया मगर इसका हेलिकॉप्टर थोड़ा गलत उतर गया और ये हेलिकॉप्टर और ट्रेन को दोनों साथ ही में पलट गए गुल्ली बुल्ली सही सलामत ट्रेन से बाहर आ गए और ये भूत रिंगते हुए बाहर आ गया और ये सही सलामत खड़ा हो गया है और इस जोकर को देख के तो लगता है कि इसका खेल खतम हो गया और गब्र भी इदर बेहोश पड़ा है गुल्ले कहते है कि बुल्ले अभी-भी ये क्या हुआ था अच्छा हुआ हम सही सलामत बच गए बुल्ले कहता है कि गुल्ली शौन का हेलिकॉप्टर ट्रेंड से टकर आया है जल्दी चलो कहीं शौन को चोट ओटना लगी हो और ये लोग शौन के पास आने लगे हैं शौन इधर खुद से खड़ा होने लगा शौन को सही सलामत देखके ये दोनों बहुत खुश है शौन कहता है कि गुल्ली बुल्ली तुम दोनों ठीक तो होना रसर भी हुआ क्या था मुझे तो कुछ यादी नहीं है गुल्ली कहता है कि शौन तुमारे हेलिकॉप्टर ट्रेंड से टकरा गया था गुल्ले कहता है कि आरे इधर देखो ये तो गबर है ना ये तो बेहोश हो गया है शौन कहता है कि तो ये है गबर तुम लोग इसी के लिए आये थे क्या गुल्ले कहता है कि नहीं शौन हम इसके दोस्त कालिया को ढूनते हुए आये थे शौन कहता है कि तो काल्या कहा है बुल्ली कहता है कि वो आसपास्री होगा शौन हम लोग काल्या को ढूंडने जा रहे हैं तुम ज़र अगब्बर कर ध्यान रखो और ये दोनों काल्या को ढूंडने जाने लगे इन दोनों ने जोकर को पड़ा हुआ देख लिया गुल्ले कहता है कि ये तो वही धुके बाद जोकर है गुल्ले कहता है कि गुल्ले वैसे इसका साथे भी तो यही होना चाहिए आखिर वो कहाँ पे है अरे ये तो इने का इंतिजार कर रहा था ये दोनों इसको देखके बहुत डर गए हैं अरी ये क्या हुआ ये तो गबबर और शौन है बुल्ली कहता है कि अरी तुम दोनों ने तो कमाल ही कर दिया गबबर कहता है कि बुल्ली इसके साथ तो ऐसा ही होना था इसने मेरे दोस्त को मारा है आखिरकार मैंने अपने दोस्त का बतला ले ही लिया और अब तो शापी ट्रेंड के भी कहानी खतम हूँ दोस्तो आप कोई वीडियो कैसी लगी? कॉमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप कोई वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें और ये रहे पिछली वीडियो के कुछ कॉमेंट्स अगर आप चाहते हो कि अगली वीडियो में आपका भी कॉमेंट आए तो कॉमेंट में जाके प्यारा सा कॉमेंट जरूर लिख दें